आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम दोस्तों बात करेंगे mona lisa के बारे में। भाई ये जो mona lisa ki painting है इसको लेके बहुत ज्यादा विवाद है, क्यों है हम देखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा पे फॉलो करें, टेलीग्राम पे आए। तो ये आप देख रहे हो mona lisa ki painting, बहुत ही खूबसूरत mona lisa. भाई आप समझिए कि mona lisa ki painting को चुराया गया है, इसको कई बार क्षति पहुंचाने की कोशिश की गई है। mona lisa के लिए लोग पागल हैं। एक तो ऐसा अभी केस आया था कि एक आदमी ने खुदकुशी कर ली थी। कितना प्यार करता है वो mona lisa से, पूरा लेटर में लिखाया था। ऐसी आप इस painting को देखेंगे, इतिहास की सबसे महंगी painting है ये mona lisa की। mona मतलब होता है माई, लिसा मतलब होता है लेडी, तो माई लेडी इटालियन में लियोनार्डो डाविंची ने इसको बनाया था और ये अभी तक इनकम्प्लीट है, it's not completed. Leonardo da Vinci की बात करें दोस्तों तो आर्किटेक्चर, इंजीनियर, पेंटर, स्कल्पचर, दुनिया का सारा टैलेंट लियोनार्डो डाविंची में था। आपको बता दूं कि अपने पिताजी की नाजायज औलाद थे। विंची जो है जहां पे ये पैदा हुए थे उस जगह का नाम था। टस्कैनी गए ये, मतलब इटली में गए, और वहां पे बहुत सारे गिल्ड्स चलते थे, मतलब और कॉर्पोरेशन थे। उस समय क्या था ना कि ये जो गिल्ड्स थी, जैसे मान लो कि पेंटर है तो उन्होंने अपनी ऑर्गेनाइजेशन बना ली जिसको गिल्ड्स बोला जाता था। तो वहां पे भाई भैया इन्होंने स्टूडियो में काम लिया, तो वहां पे painting एटिंग सीखी। चौदह साल के थे ये, और उस समय काफी इनकी जो painting इतनी खतरनाक होती थी कि देखते ही देखते ये इटली के सबसे बेहतरीन पेंटर बन गए। तो जब भी रोम पे फ्रांस इन्वेड करता था या कभी भी अगर हमला होता था तो लियोनार्डो डाविंची उसमें भी उस, उस शहर में रहते थे। तो जितने भी राजा थे वो बोलते थे भाई लियोनार्डो डाविंची को हमारे पास ले आओ, क्योंकि उस समय दोस्तों क्या था ना कि अभी तो आपने फोटो खींच ली सब कुछ, लेकिन उस समय खाली painting बनाई जाती थी। उसके समय आर्ट्स की काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती थी, जो आर्ट, आर्टिस्ट होते थे। हालांकि लियोनार्डो डाविंची को painting करना कभी पसंद नहीं था। पंद्रह सौ उन्नीस में इनका देहांत हुआ था। लेकिन आपको बता दूं कि लियोनार्डो डाविंची आर्ट पैसे के लिए करते थे, क्योंकि भाई पैसा तो चाहिए ना, और उसी से ही वो फेमस हो रहे थे। painting की बड़ी उस समय डिमांड रहती थी, क्योंकि उसमें फोटो वोटो नहीं खींच सकते थे। तो इनके बाद बहुत सारे कंसाइनमेंट्स आते थे, मतलब प्रोजेक्ट्स आते थे कि भाई कहीं राजा की painting बना दो, कहीं बीवी की painting बना दो, खूब पैसा कमाया इन्होंने। ऐसा लियोनार्डो डाविंची की जो बायोग्राफी है, वसारी, वसारी इटालियन हिस्टोरियोग्राफर हैं, हिस्ट्री लिखते रहते हैं वो, बहुत सारी, बहुत सारे पेंटर्स और आर्टिस्ट की उन्होंने हिस्ट्री लिखी है। तो लियोनार्डो डाविंची ने इसको बनाया था और ये मास्टरपीस है, इतिहास की सबसे महंगी painting है। आपको बता दो लियोनार्डो डाविंची ने जो ये painting बनाई है पंद्रह सौ तीन में, इसको सोलह साल लग गए थे बनाने में। पंद्रह सौ तीन में इन्होंने बनाई, फिर छोड़ दी पहला फेज, और उसके बाद फिर पंद्रह सौ उन्नीस तक कंप्लीट करते रहे। कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि एक जो painting है इनके स्टूडेंट ने कंप्लीट की थी। अब दोस्तों देखिए सब स्पेकुलेशंस हैं, इस पर इतना नहीं जाएंगे। तो काफी वक्त लग गया इस painting को कंप्लीट करने में, लेकिन जब ये कंप्लीट हुई <laughs> तहलका मच गया। आज भी तहलका मचा हुआ है पांच सौ सालों बाद। आज भी हमको नहीं पता कि painting कहना क्या चाह रही है।
painting की माने तो इसमें कहीं एलियन दिखा दिया है, कहीं लेटर्स दिखा दिए हैं। मुझे तो कभी कभी लगता है कि क्या पता ऐसे ही बस लियोनार्डो डाविंची ने पेंट कर दिया और उसके बाद ओह क्या बात है, लियोनार्डो डाविंची ने पेंट किया है, तो ऐसे ही सब रीमर उड़ा दिए। ओ my God <laughs> होता है ना कई बार मिर्च मसाला डालने के लिए। लेकिन ये मास्टरपीस है। पांच हजार करोड़ की painting है ये, इतिहास की सबसे महंगी painting. पांच हजार करोड़ की कीमत है। इसको कई बार चुराया भी जा चुका है, दो बार इसको चोरी करने की कोशिश की गई है। एक बार पाब्लो पिकासो के ऊपर आरोप लगा था कि भाई इनको चुरा लिया गया, लेकिन एक वर्कर नहीं चुराया था। अब इनके काफी वर्जन्स भी सामने आए। 2012 में बड़ा विवाद हुआ था कि एक और ऐसी painting मिली थी सेम टू सेम, तो बता था वो भी लियोनार्डो डाविंची ने बनाई है। एक इनका न्यूड वर्जन भी है। हम सबकी बात करेंगे, painting में क्या क्या रहस्य है और इस painting दोनों की ही बात करेंगे। फिलहाल आपको बता दो, it is the most visited painting. इस समय ये पेरिस के म्यूजियम लॉरे में है, ठीक है, वहां पे। तो आ, यही चीज है। अब वैसे तो painting के बारे में यह बोला जाता है कि भाई लीसा घेरार्डिनी के ऊपर यह painting बनाई गई है। लीसा घेरार्डिनी कौन थी? लीसा घेरार्डिनी बेसिकली इनके पास लियोनार्डो डाविंची के एक दोस्त थे और इनके पास आए और बोले कि भैया देखो मेरी बीवी है, इसकी painting बना दो जरा। तो इन्होंने painting बनानी शुरू की। तो यही बोला जाता है कि नोबेल वुमेन लीसा घेरार्डिनी की थी, जो कि वाइफ थी फ्रांसेस्को डेल जियोकोंडो की। और आपको बता दूं कि लियोनार्डो डाविंची ने, हो सकता है ऐसा सही भी हो, है ना, वैसे सही है क्योंकि रिकॉर्डेड तो यही है, तो जियो जियोकोंडो फैमिली को कभी दी ही नहीं। लियोनार्डो डाविंची ने 1503 में इसको बनाना शुरू किया तो कभी भी जियोकोंडो फैमिली को दी ही नहीं। तो पहला तो यही है। क्यों नहीं दी? क्योंकि भाई लियोनार्डो डाविंची को पहली बात इसके पैसे नहीं मिले। भाई इस फैमिली के पास पैसे ही नहीं थे लियोनार्डो डाविंची को देने के लिए, तो भाई जब पैसे नहीं तो painting क्यों दे? तो इसीलिए आपको वैसे बता दूं कि लियोनार्डो डाविंची ने इतने गजब के आर्टिस्ट थे, 40 माइक्रॉन का ब्रश यूज किया था, मतलब एक बाल से भी पतला ब्रश उन्होंने यूज किया था आउटलाइन के लिए। ये पेपर पे नहीं, ये वुड पे बनाई गई है painting, टर्पेंटाइल ऑयल और अल्कोहल यूज करके, तभी तो इतने सालों तक जीवित है ये। भाई गजब का दिमाग था लियोनार्डो डाविंची, सदियों में एक बार ऐसा इंसान पैदा होता है, जीनियस। तो ये चीज है। अब तो लियोनार्डो डाविंची ने कभी नहीं दी कि पैसे लाओ फिर देंगे, अच्छा हुआ नहीं दी, दे देते तो शायद दिक्कत। वैसे आपको बता दूं कि ये जो painting है इसको फ्रांस के जितने भी राजा हैं उन्होंने एक बार तो नेपोलियन बोनापार्टे ने अपने बेडरूम में लगा लिया था, तो काफी इंटरेस्ट रहा है कई बार उस painting को। हालांकि इस painting को बहुत ज्यादा प्रोटेक्ट किया जाता है, तो राजाओं ने भी कई बार इस painting, क्या बात है, ये तो हमारी धरोहर है, प्रोटेक्ट इसलिए किया जाता है कि एक कई, अभी जैसे 1950 में एक बार क्या हुआ था, जैसे हाँ 1950 छोड़ी 1945 जब वर्ल्ड वॉर टू हुआ, तब इस painting को बहुत, क्योंकि भाई नाजीज थे, जर्मनी ने फ्रांस पे कब्जा कर लिया था, तो अगर ये painting उनके हाथ लग जाती तो तोड़ फोड़ देते वो, खत्म कर देते वो। तो छह बार इसको बदला गया था। साथ ही साथ अभी की बात है, कुछ साल पहले की बात है, जब इस इस painting में एसिड फेंक दिया गया, पत्थर फेंका गया, पत्थर फेंका गया कि painting में थोड़ी क्षति हुई, फिर बाद में उसको रिस्टोर किया गया। तो अब इस समय ये painting में बुलेट प्रूफ ग्लासेस लगा दे, सब फॉरेनर्स थे, तो ऐसे अनपढ़ गंवार लोग बैठे हुए हैं, तो वो जो पत्थर फेंका उस painting को क्षति पहुंची, काफी क्षति पहुंची। ओके, फिर इसको रिस्टोर किया गया। तो वही सारी चीजें हैं। तो कई बार ये सब हुआ है और वैल्यूएबल painting है ये, बहुत वैल्यूएबल painting है ये। तो अब mona lisa की mystery के बारे में बात करें, क्या-क्या इसके बारे में बोला जाता है। सबसे पहले तो आपको बता दूं कि हमारा मेंटोरशिप प्रोग्राम लॉन्च हो गया है। दोस्तों मैं पिछले सात साल के पेपर्स डिस्कस करने वाला हूं। दस अक्टूबर को एग्जाम है, आपको पता ही है UPSC का। तो ये सात पेपर्स जो हैं ये चौदह लेक्चर्स में मैं डिस्कस करूंगा। हमारी आईओएस पे भी ऐप आ गई है और अभी दो दिन हमने सेल चलाई हुई है क्योंकि आईओएस का ऐप लॉन्च हुआ है, तो आईओएस पे भी और गूगल प्ले स्टोर दोनों पे ही मस्त सेल है। 25% ऑफ है, iOS 25 आप इस कोड को आपको यूज करना है। तो ये जो सीएसई प्रीलिम्स का ये मेंटोरशिप प्रोग्राम, इसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करें आप, साथ ही साथ किस तरीके से आप सही आंसर पता लगा सकते हैं। बहुत ही एक गजब का आपके लिए साबित होगा कोर्स अगर आप UPSC की तैयारी करें, नहीं भी कर रहे तो भी लीजिए। तो अब इसमें सबसे बड़ी बात यह है, इसमें हमको हिडन इनिशियल्स देखने को मिलते हैं। अगर हम बात करें इस painting में, इस painting के बारे में बताया जाता है कि भाई इसमें तो बहुत कुछ लिखा गया है, हिडन इनिशियल्स हैं सी ई बी। हालांकि राइट I में ये बेसिकली देखने को मिलता है, लेकिन देखिए अब इसका एक्सप्लेनेशन ये दिया गया है कि भाई देखो ये जो हिडन इनिशियल्स है ना सी और बी, यहां तक इसमें ये भी लिखा गया है, इटालियन में है, अगर उसको आप ट्रांसलेट करें the answer is here. तो ये सब देख के चौंक के अरे बाप रे बाप, ये तो हिडन इनिशियल्स हमको देखने को मिलते हैं। लेकिन बाद में ये पता चला कि भाई देखो वक्त के साथ साथ जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा इसमें क्रैक्स डेवलप हो गए, सिर्फ एक कोइंसिडेंस है, इसमें ऐसा कोई भी लिखावट नहीं है। लियोनार्डो डाविंची ने ऐसा कोई भी हिडन मैसेज जो है वो नहीं छोड़ा। देखो लियोनार्डो डाविंची जो है ना, वो बोलते थे कि आर्ट और साइंस एक ही चीज है, है ना। वो साइंस को आर्ट से, साइंस को वो आर्ट से दिखाते थे। तो उन वो कोई भी को, अगर painting बनाते थे तो वैसे ही बहुत अरे बाप रे भाई क्या painting बना दी, इसमें तो जरूर कुछ ना कुछ हिडन मैसेज होगा। बट ऐसा नहीं है, ठीक है, ऐसा नहीं है। तो वही चीज है। अब लियोना अब इस painting को कई बार लियोनार्डो डाविंची से भी पोर्ट्रे किया जाता है। मतलब बहुत लोग तो ये बोलते हैं कि भाई लियोनार्डो डाविंची का ही है ये, ये लियोनार्डो डाविंची की खुद की painting है। लियोनार्डो डाविंची होमोसेक्सुअल थे, उनको बोला जाता है। कुछ लोग बोलते हैं कि लियोनार्डो डाविंची के प्रेमी की painting है ये। कुछ लोग बोलते हैं कि लियोनार्डो डाविंची ने खुद को ही पेंट कर लिया है।
लेकिन वही है ना कि इसका हम ऑथेंटिकेट ये नहीं बना सकते भाई, जब लियोनार्डो डाविंची अब चले गए, अब वो तो अपने राज, मतलब इस painting के राज के साथ दफन हो गए। हालांकि मेरे ख्याल में अगर वो जिंदा भी होता तब भी बताते नहीं, ताकि painting जो है वो बिकती, मतलब और लोग देखने आते। तो यही चीज है। तो काफी मैस्कुलिन लगती है, मर्दाना painting है ये, अगर लियोनार्डो डाविंची की बात करें, ये चीज है। फिर उसके बाद तो ये इसका जो बैकड्रॉप है ना, जो पीछे आप लैंडस्केप देखते हैं, ये भी कुछ समझ में नहीं आता है। यहां पे जो mona lisa के पीछे वो बैकड्रॉप, बैकड्रॉप जो है वो चेंज होता है, और अगर आप दोनों लैंडस्केप को मिला दें तो वो एक दूसरे से ज्वाइन करते हैं, काफी अनसेटलिंग लगता है। अब ये बताते हैं कि भाई देखो ऐसा है कि जो बैकड्रॉप था ये बेसिकली लियोनार्डो डाविंची जहां रहते थे, अगर आप दोनों को ज्वाइन कर दें तो लियोनार्डो डाविंची जहां पे रहते थे वही दिखाता है। मतलब एक painting में इतने सारे राज छिपे हैं कि अगर राइट और लेफ्ट को दोनों लैंडस्केप को, दोनों अलग अलग है, लेकिन अगर आप ज्वाइन करें तो आपको एक प्रॉपर लैंडस्केप मिल जाएगा। और ऐसा बोला जाता है कि अगर आप इसको उल्टा करके देखें तो आपको बहुत सारे जानवर भी देखने को मिलते हैं, ये भी चीज है, ठीक है। उसके बाद भाई, अरे आगे बढ़ो यार, ये अटक जाता। स्माइल, ये जो mona lisa की स्माइल है ना, इस painting, ये मेरे ख्याल में इकलौती ऐसी painting होगी जिसमें बहुत सारी स्टडीज हुई हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में 2000 में इसमें स्टडी हुई। तो यहां पे mona lisa की अजीबोगरीब स्माइल है। अभी आप देखेंगे, वो ध्यान से देखेंगे तो mona lisa खुश रहती है, है ना, स्माइल कर रही है बढ़िया से। लेकिन जब आप पास में जाके देखेंगे, जब आप mona lisa के पास में जाके देखेंगे तो इनके जो होंठ है ना वो हल्के से झुके हुए हैं, यानी कि पास में जब आपके जाके देखेंगे तो mona lisa उदास लगती हैं, ये चीज है। तो जैसे जैसे आप पास आके जाएंगे, पास आते जाएंगे, स्माइल गायब हो जाती है। अजीबोगरीब mona lisa एक ऐसी painting है जो जीवित लगती है। हमको लगता है mona lisa हमारे सामने खड़ी है, बहुत छोटी सी painting है, आपको लगता है बहुत बड़ी, बहुत बड़ी painting नहीं है ये, बहुत छोटी सी painting है, लेकिन ये जो painting है भैया बहुत खतरनाक है, स्माइल कमाल की है ये। Professor Margaret Livingstone Harvard University ने आर्ग्यू किया था कि भाई ये इसमें जो ड्राइंग हुई है कमाल की हुई है। साथ ही साथ यहां पे डच रिसर्चर्स ने जब 2005 में रिसर्च किया था तो इसमें emotion recognition technique, computer software से इमोशन रिकॉग्निशन टेक्निक जो है वो आजमाई थी। अब इसमें यह बताया कि भाई mona lisa तिरासी परसेंट खुश लगती है, नौ परसेंट डिस्गस्टेड, छह परसेंट डरी हुई लगती है, दो परसेंट गुस्सैल, एक परसेंट न्यूट्रल और जीरो परसेंट सरप्राइज लगती है। यानी कि सरप्राइज तो नहीं, खुशी है।
तो ये चीज है। फिर इंफ्रारेड स्कैन भी इस, इस, इस painting में हुए हैं। National research council of Canada ने 2004 में इंफ्रारेड स्कैन किया था, थ्री डायमेंशनल इंफ्रारेड स्कैन। देखो इसमें यह था ना कि जो व्हील आप देख सकते हो, उस समय यह बोला जाता था कि प्रेग्नेंट वुमेन, ऐसा बोला जाता था कि mona lisa उस समय गर्भवती थी, ये प्रेग्नेंट थी, इसी तरीके का उसने हाथ भी यहां पे रखा हुआ है। तो जो व्हील पहनती है उस समय गर्भवती महिलाएं जो हैं वो पहनती थी। साथ ही साथ ये आईब्रोज जो है वो गायब है, आईब्रोज भी गायब है। अब ये भी बोला जाता है कि mona lisa शायद प्रोस्टिट्यूट थी, शायद, क्योंकि उस समय प्रोस्टिट्यूट्स की आईब्रोज नहीं होती थी। लेकिन बाद में जब इस पर रिसर्च हुई तो ये पता लगा कि भाई देखो वक्त के साथ साथ पहले आईब्रो बनाई थी लेकिन वो बहुत धुंधली थी, बहुत पतली आईब्रोज थी, तो वक्त के साथ साथ वो आईब्रोज जो है वो गायब हो गई। तो खुले बाल भी थे, खुले बाल ऐसे उस समय कोई सभ्य महिला जैसे जो खुले बाल जो है वो नहीं आ, ऐसे खोल के बाल जाती थी बाहर, तो ये भी था। अब उसके इसमें भी आया कि भाई देखो इनके जो बाल है ना, जो painting है ये खुले नहीं थे एक्चुअली, हेयर ऐसे नहीं कि हैंगिंग डाउन है, they are loosely hanging down, नहीं, ये बैक पे पिन पे अटैच्ड थे। Yes, so definitely neither she was prostitute not she was unmarried. ऐसा था कि अनमैरिड वुमेन है और ये प्रेग्नेंट है, लेकिन ऐसा नहीं था। ये टेक्निक इस इतने पतले जो आर्टिस्टिक वर्क है इतना कमाल का है। अब आईब्रोज बनाई थी वो वक्त के साथ साथ खत्म हो गई। फिर उसके बाद ये painting जो है, कुछ और फैक्ट्स की बात कर लेते हैं। ये painting जो है वो फ्रैंकोइस वन के साथ रही, उसके बाद Louis the Louis the sixteen के पास है, फिर नेपोलियन के पास गई। नेपोलियन ने तो इसको बेडरूम में लगा लिया था, ठीक है, ऐसा। और ये तो चलिए मैंने बता ही दिया कि बहुत सारे लोग मानते हैं कि लियोनार्डो डाविंची का ही ये पोर्ट्रेट है, सेल्फ पोर्ट्रेट है। जब आप देखेंगे ना mona lisa और लियोनार्डो डाविंची के सेल्फ पोर्ट्रेट को जब आप मैच करेंगे तो काफी सिमिलैरिटीज आपको देखने को मिलती है, आप चौंक जाएंगे। बहुत सिमिलैरिटीज mona lisa और लियोनार्डो डाविंची की देखने को मिलती है हमको, ये चीज है। उसके बाद लियोनार्डो डाविंची की जो painting है एक खुद का ही रूम है, समझ रहे हैं, खुद का ही रूम है। 2003 में पूरी painting को रिनोवेट किया गया, मतलब पूरे लौरे में जब आप जाएंगे तो ऐसे आप देखते हैं ना painting ऐसे लगी रहती है लाइन से, ऐसा यहां पे नहीं है, खुद का इनका रूम है। तिरालीस डिग्री फ़ारेनहाइट पे टेम्परेचर इसको दिया जाता है, 20 से 25 डिग्री सेल्सियस तक, मतलब टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रहता है, इससे ज्यादा नहीं। और पूरा बुलेट प्रूफ ग्लास है ताकि इसको तोड़ा ना जा सके।
फ्रेंच ऑफिशियल्स जो हैं वो हमेशा इस painting को इस, इसकी सुरक्षा करते रहते हैं। अब फ्रेंच प्रेसिडेंट की जो बीवी थी Jackie Kennedy, John F Kennedy की जो बीवी थी, उन्होंने बोला था कि भाई एक बार mona lisa की painting को अमेरिका भेज दो। तब mona lisa जो है वो National Gallery of Art Washington DC में एक बार गई थी और वहां पे मेट्रोपॉलिटन म्यूजियम ऑफ आर्ट्स गई न्यूयॉर्क में, और फिर उसके बाद वापस आ गई, लेकिन बहुत ही ध्यान से। 1911 में इसको चुराने की भी कोशिश की गई थी, जैसा कि मैंने बताया। पहले था कि भाई किसने चुराया किसने चुराया, लेकिन बाद में पता चला कि वहां के एक वर्कर ने चुराया। एक बार और इसको चुराने की कोशिश की गई थी तो पाब्लो पिकासो के ऊपर आरोप लगा था पाब्लो पिकासो के टाइम पे, लेकिन तब पता चला कि नहीं भाई पोएट गिलियोमे ओपेलिनी, यार पता नहीं क्या अजीब सा नाम है, उसने इसको चुराया था। ये चीज है। कई बार इस painting को डैमेज भी किया जा चुका है, है ना। एक बार 2009 में इस पे इनके ऊपर कॉफी कप फेंक दिया गया था, पत्थर, एसिड फेंका गया, शराब फेंकी गई, ये सब इस painting के ऊपर किया जा चुका है। अब आप ये सब सोच रहे होंगे, अच्छा इसमें ये भी बोला जाता है भाई एलियंस हैं। ये painting में अगर आप painting के थोड़ा राइट साइड में देखेंगे तो आपकी कुछ अपसाइड डाउन करके कुछ एलियन की तस्वीर आपको दिखाई देती है। तो ऐसा बोला जाता है कि भाई ये लियोनार्डो डा विंची के साथ एलियन भी थे, उसमें पेंट कर दिया, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ मसाला डालने के लिए, इसमें कोई तथ्य नहीं, कोई सच्चाई नहीं है। ओके, अच्छा, अब सबसे बड़ी बात यह है कि क्या इसको खरीदा जा सकता है, बेचा जा सकता है? बिल्कुल नहीं। ये painting प्राइसलेस है। जब तक ये दुनिया रहेगी तब तक ना ही आप इसको खरीद सकते हैं, ना ही आप इसको आप चुरा भी नहीं, चुरा ले तो अलग बात है, लेकिन इसको ना ही खरीदा जा सकता है ना ही बेचा जा सकता है। Mona Lisa belongs to the public. वरना तो कितने अमीर अमीर 5000 करोड़ किसके, किसके लिए कितने, मतलब तुरंत ले लें भाई 5000 करोड़, लेकिन इस painting को बेचा या खरीदा नहीं जा सकता। तो ये जितनी भी चीजें इन्वॉल्व हैं mona lisa के तहत, जो भी मिस्ट्रीज हैं, सब कुछ मैंने आपको बता दिया है। इससे ज्यादा mona lisa के बारे में और कुछ नहीं है। फिलहाल अगर आप जाना चाहते हैं mona lisa भाई फ्रांस अगर आप जाएं तो जरूर भाई पेरिस, फ्रांस की कैपिटल पेरिस के म्यूजियम लौरे में ये जो painting है वो मौजूद है, तो जरूर जाएं। और बढ़िया है, लोग आते हैं देखते हैं, मोस्ट विजिटेड painting है। कभी-कभी ऐसा होता है कि आपने कुछ बनाया और बिना बात के भी फेमस हो जाता है, लेकिन ये चीज तो है कि जब आप mona lisa को स्टडी करेंगे ना तो हर एंगल से आपको अलग-अलग देखने को मिलेगी, हर एंगल से इसका लैंडस्केप बदलता है। सबसे बड़ी बात यह है कि आप जिस भी एंगल से देखेंगे painting आपको अलग तरीके की लगेगी। मतलब किसी कोई अगर एंगल से देखेंगे और एक इसकी स्माइल भी बदलती है, mona lisa की स्माइल भी बदलती है अलग-अलग एंगल पे, ये भी चीज है। तो ये ऑप्टिकल इल्यूजन का कमाल है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.